इसाम तुझे मिलेने का सत्य संही बहाना है रादे रादे जैस्री कृष्णा कैसे आप सभी मैं उम्मीद करता हूँ आप लोग ठीकी होंगे तो साथ यहों आज मैं प्यारा सब भजन लेकर के आया हूँ आप लोग के बीच में तो हमारे फिंगर को फोलो कीजिए और सिखने का प्रयास कीजिए यह बहुत प्यारा सब भजन है साथियों कहीं भी आपको यह सुनने को मिल जागा भागबत हो यह कहीं पर किसी भक्ति प्रग्राम में यह सुनने को मिलेगा तो कीजिए और पूरा समझिए मैं पहले गाता हूँ फिर एक एक अंगली से बताऊंगा ताकि पूरा समझ माझा जाए बहुत ही प्यारा बहुत ही जी सोंगे और इस बाजन को सुबह साम रियाइज कीजिए प्रैक्टिस कीजिए अपने मोबाइल हर्मोनियम से आपके पास हर हर्मोनियम सीख सकते हैं या मेरा पक्का गारेंटी है सो परतिसद क्योंकि मैं खुद सिखाऊं तो आप जरूर सीख सकते हैं तो आईए करना क्या है हमारे फिंगर को फोलो कीजिए और वीडियो के लास्ट तक बने रही अगर सब्सक्राइब नहीं कि हैं अभी हमारे चनल क तो कर रहें ताकि मैं कोई भी वीडियो अपलोड करो तो सबसे पहले आप लोगों तो पहुंचे तो आईए मैं फिर से एक बार गाता हूं और फिर मैं एक एक अंगली से बताओंगा और कोई भी गित कैसे निकलता है बहुँ बताओंगा देखिए को गाने को सेलेक्ट इस गाने में बहुत सारे पाट आते हैं तो उसमें क्या है पहले हमको चुनना पड़ता है जैसे कि असके बाद हमको समझ में आ जाता है कि यहां से स्वर ऊपर है नीचे उस इस उस हिसाब से गाने को प्ले करते हैं जैसे कि इस प्रकार आई साम तुझे मिलने का सत समही बहान है साम तुझे मिलने का सत समही बहान है आए साथ यह तो पहला लाइन क्या है देखिए मेरे फिंगर को देखिए और आराम से आप भी इस एप को डाउनलोड करने के लिए हमारे दिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुए महां से आप जल्दी डाउनलोड कीजिए और इस से आपके जरी मेरे फिंगर को फोलो करते हुए आप हर्मोनियम से की आई पहला लाइन स्याम तुझे मिलेने का एक दम किलियर एक एक अंगल से फ्रेस करके बताऊंगा स्याम तुझे मिलेने का आराम से देखिए आँखों में बिठा लीजिए इस तरह से अब दूसरा लाइन दूसरा लाइन देखिए पीछे का लाइन में थोड़ा अलाव है सब्सक्राइब दूसरा लाइन में है यहां से यहां तो है थोड़ा एक बार जो पहले बार ली है वह उपर है और थोड़ा सत जब स्वर्लाश होने लगती तो नीचे साम तु तुझे मिलेने का सत्संग ही बाहाना है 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 अब क्या है इसकी जो दूसरी लाइन है वही स्वर्लाइन अंत्रा में भी है तो आप समझ लिए फिर अंत्रा में वही लाइन बईता है क्या है दुछा में दूसरी दूसरी जो दूसरी स्याम तु वही बॉलेके दन है ये घृता पुर 언제 है क्याय माले क्या हँआ धै क्याओर है ये रीसधा पुर है देखी दुनिया वाले चार बार में यही बटम से हो जाएगा क्या जान इस तरह से आराम आप से एक एक पार्ट को लग जिसे दुनिया बाले क्या जाने इस तरह गुनगुनाई अपने मान में देखिया हार्मोनियम पर बोली नहीं स्वर बईता है आप गुर्मुन ना करके आराम से सकते हैं फिर सेम लाइन वही ओस्चाम तुझे मिलेने का सत्य संग ही बाहाना है तो मेरे प्यारे दोस्तों मेरे प्यारे साथीयों यह विडियो आपको कैसा लगा आप कमेंट में जरुब और कौन से बजन कौन से गाने आपको चाहिए आप कोमेंट में जरूर बताइए मैं प्रयास करूंगा आपके हिसाब से बनाने को ताकि आपको समझने में और सुभीदा हो मेरा एक ही लक्ष है जिन भाईयों को हर्मोनियम सिखने का सोख है और उनके पास हर्मोनियम नहीं है लेवल तो आप कुछ मत किजिए आप सिर्फ मवाइल है अभी एसमार्ट जवाने में एसमार्ट तरीके से हर्मोनियम सिखे और इसे भी लगडाउन का माहल है तो आपको कहीं ना जाना हो इसलिए मैंने ये तरकीव निकाला है कि आप घर बेठे हर्मोनियम सिख सकते हैं तो कि आठ से नौ एंबी के बीच में है या एप आवांसे डाउलोड कीजिए और बजाईए और भी सारे वीडियो है हमारे चैनल पर आपको जैसे समझ में हर्मोनियम सिख के वही बैठ सांत होई ताकि आधा अधुरा घ्यान कोई काम के नहीं होते तो भाई मिलते हैं फिर